हेलो दोस्तों, होप आप लोग अच्छा कर रहे होंगे। तो हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है Author and Authorship। तो Author क्या होता है? Author वो व्यक्ति होता है जो अपनी किसी इमेजिनेटिव पावर से किसी भी पर्टिकुलर वर्क को क्रिएट करता है अपने माइंड में और बाद में उसको लिखत के रूप में पब्लिश करता है, उसे Author कहते हैं। और Authorship क्या होती है? Authorship वो होती है जब कोई भी व्यक्ति है, कोई भी पोइट है, कोई भी राइटर है, अपने किसी भी वर्क को लिखता है और उसके बाद अपना रेफरेंस उस उस वर्क के साथ जोड़ता है कि ये वर्क उसने लिखा है, जिसके साथ लोग ये पहचानते हैं कि ये किस किसने इस वर्क को अपने माइंड में क्रिएट किया है, उसे Authorship कहते हैं। Authorship और Author में क्या फ़र्क होता है? जो Author होता है वो एक पर्सनल एक व्यक्ति होता है जो अपने माइंड में इस किसी भी वर्क को रखे हुए है और उसे लिखने का प्रयास कर रहा है। और Authorship क्या होती है? जब वो किसी भी वर्क को लिख देता है और उसके बाद वो उस वर्क के साथ अपने नाम को जोड़ देता है और उसे अपने तक सीमित कर लेता है। हम मेनली क्या देखते हैं कि जो लोग होते हैं वो किसी भी पर्टिकुलर वर्क को समझने के लिए Author का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और Author की पर्सनल लाइफ में चले जाते हैं, जिसमें हम ये देखते हैं कि उसके बेसिस पे वो उस वर्क को एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे लोग एक Authorship को अंडरस्टैंड करते हैं। सवाल आता है कि एक Author को कैसा होना चाहिए। एक Author जब कोई भी वर्क को लिखता है तो वो ऐसे ही नहीं किसी भी वर्क को लिख देता, वो उसके कुछ रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस, कुछ हिस्टोरिकल मूवमेंट्स और उसकी कुछ इमेजिनेशन में ऐसी बातें हैं जो रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करती, उन सब चीज़ों से वो इंस्पायर होकर किसी भी वर्क को लिखता है। तो इससे ये बात निकल कर आती है कि उस उसकी जो क्रिएशन है वो पर्पसफुल होनी चाहिए, मतलब वो उसका कुछ एक इंपॉर्टेंट मोटिव होना चाहिए जो उसे ऑडियंस के बीच ड्राइव करना है, और वो इमेजिनेटिव होनी चाहिए। ये मतलब साफ निकल कर आता है कि एक Author जो होना चाहिए उसके पास इमेजिनेटिव पावर्स होनी चाहिए और कुछ ऐसी डायडेक्टिक पावर्स होनी चाहिए जिसके ज़रिए वो लोगों को एक संदेश दे दे सके। उसके बाद जो Author होता है वो अपने वर्क को publication के लिए दे दे देता है और वो जो वर्क होता है वो ऑडियंस का और लोगों का वर्क हो जाता है और उसके बाद उस Author को Authorship मिलती है कि जो वर्क है वो किस राइटर का है और क्यों इसने उसको लिखा। तो ये था हमारा आज का टॉपिक Author and Authorship। इसमें दो मेन जो वर्क हैं जिनको आपको ज़रूर रीड करना है। पहला वर्क है the death of the Author जो कि रोलैंड बार्थ ने लिखा है, और दूसरा वर्क है व्हाट इज़ एन Author जो कि माइकल फूको का लिखा हुआ है। इसमें दोनों वर्क्स में Author और Authorship को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है। अगर आपको इसके रिलेटेड वीडियोस चाहिए तो आप मुझे comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। And don't forget subscribe my channel and hit the bell icon. Thank you.